दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे लंका प्रीमियर लीग का जो आज का मुकाबला Galle Gladiators versus Colombo Star के बीच जो शाम में खेला जाएगा उसके बारे में। और दोस्तों, दोनों टीमों के स्टैट्स के ऊपर पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे और हेड टू हेड कंपेरिजन करके जानेंगे कि कौन सा प्लेयर एक दूसरे टीम के खिलाफ अच्छा परफॉर्मेंस करता है और कौन से प्लेयर को आपको स्मॉल लीग और खास करके ग्रैंड लीग की टीम्स में लेना चाहिए। तो दोस्तों, इस मुकाबले में टीम बनाते समय क्रोएट को लेकर तो उतनी प्रॉब्लम नहीं आ रही जितना कंफ्यूजन हो रहा है प्लेयर को सिलेक्ट करने में, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर कोलंबो स्टार्स की बात करें तो लगातार तीन मुकाबले यहाँ पर हार करा रही है। तो यहाँ पर हम लोग स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के बेस्ट टीम कॉम्बिनेशन देखेंगे ही, जानेंगे कौन से प्लेयर कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं एनालिसिस के ऊपर। तेरहवां मुकाबला दोस्तों लंका प्रीमियर लीग का, और गौर कीजिएगा एक बार फिर से वही ग्राउंड पर खेला जाएगा आर प्रेमदासा स्टेडियम कोलंबो में। तो इस ग्राउंड पर दोस्तों स्पिन बॉलर्स को तो फेवर मिलती है, लेकिन रिसेंट के कुछ मैचेस में यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा मदद मिल रही है। तो डायरेक्ट हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं इस ग्राउंड की पिच रिपोर्ट के ऊपर। तो ये जो दोस्तों पिच रिपोर्ट है पूरी पूरी करंट पिच रिपोर्ट है इसी सीरीज की। यहाँ पर अभी तक ग्यारह मुकाबले जो खेले गए हैं उसमें जो टीम पहले बैटिंग की है छह बार जीती है, और जो टीम चेस की है दोस्तों चार मुकाबला जीती है और एक मुकाबला नो रिजल्ट रहा है। तो यहाँ पर बैटिंग जो पहले पहले करती है उनका जीतने का ज़्यादातर चांसेस है, और रिसेंट मुकाबले में दोस्तों जो टीम पहले बैटिंग कर रही है वही ज़्यादातर मैचेस जीत रही है। और पेस वर्सेस स्पिन की बात की जाए तो टोटल ग्यारह मैचेस में यहाँ पर 63 विकेट मिले हैं फास्ट बॉलर को, और स्पिन बॉलर की बात करें तो 79 विकेट मिले हैं ग्यारह मैचेस में। और रिसेंट के यहाँ पर पांच मुकाबले की बात की जाए तो देख सकते हैं कि स्पिन बॉलर को मिला है दोस्तों उनतीस विकेट, और फास्ट बॉलर को तो मदद मिलता ही है, और यहाँ पर सत्ताईस विकेट लिए हैं दोस्तों फास्ट बॉलर। लेकिन यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात यह है कि यहाँ पर जो पिछला मुकाबला खेला गया उसमें ग्यारह विकेट मिला है दोस्तों स्पिन बॉलर को, और फास्ट बॉलर को केवल यहाँ पर पांच विकेट ही मिला है। तो आपको मैं बता दूं कि स्पिन बॉलर पर आपको ज़्यादा फोकस करना है टीम बनाते समय। अब उसके बाद बात कर लेते हैं हाईएस्ट स्कोर के ऊपर। तो यहाँ पर जेके ने हाईएस्ट स्कोर 207 रन का बनाया है। एवरेज स्कोर आपको 150 के मतलब नीचे ही देखने को मिलेगा, क्योंकि रिसेंट के कुछ मैचेस में नीचे ही रहा है। और लोएस्ट स्कोर की बात करें तो 110 यहाँ पर लोएस्ट स्कोर जेके ने बनाया हुआ है। स्कोरिंग पैटर्न देख सकते हैं 150 के नीचे पांच बार स्कोर बना है, 150 और 70 के बीच में दो बार, 170 और 90 के बीच में एक बार, और 190 प्लस यहाँ पर तीन बार स्कोर जा चुका है। यहाँ पर हाई स्कोरिंग मैचेस भी हुए हैं, लेकिन दोस्तों रिसेंट का जो यहाँ पर दो मुकाबला खेला गया वो लो स्कोरिंग मैच था, तो आप लोग यहाँ पर एक बार फिर से लो स्कोरिंग मैच एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, ये सारी टीम अभी तक इस ग्राउंड पर जीत दर्ज की है। रिसेंट का आप लोग देखिएगा तो पिछला मुकाबला यहाँ पर एक रन से जीत करा रही है टीम, और ज़्यादातर मैचेस वही यहाँ पर देखा जा रहा है, जो टीम पहले बैटिंग कर रही है वो जीत रही है। तो यहाँ पर आप लोग कंफर्म हो गए होंगे। अब उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं दोनों टीम्स की मैचेस की विन रिकॉर्ड्स के ऊपर जो इस सीजन खेली है। गाला ग्लैडिएटर्स की तरफ से बात करें तो इस सीरीज में पांच मुकाबला खेली है, लेकिन दोस्तों एक मुकाबला इनका नो रिजल्ट रहा है, और चार मुकाबला जो खेली है जो कि दोस्तों दो मुकाबला जीती है और दो मुकाबला हारी है, लेकिन पिछला मुकाबला हार करा रही है। और वहीं दोस्तों कोलंबो स्टार्स की तरफ से बात करें तो चार मुकाबला खेली है, लेकिन लगातार तीन मुकाबला हार करा रही है। तो इनके लिए थोड़ी सी परेशानी थोड़ी बढ़ गई है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट मुकाबला यह होने वाला है। और वहीं बात कर लेते हैं दोस्तों दोनों टीम्स के बीच हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के ऊपर। तो अभी तक पूरे मतलब इतिहास में चार ही बार आपस में टीम भिड़ी है, जिसमें दो बार की बात करें तो गाला ग्लैडिएटर्स जीता है और दो बार की बात करें तो यहाँ पर कोलंबो स्टार्स जीता है।
लेकिन यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो यहाँ पर एक मुकाबला कोलंबो स्टार स्टार्टिंग में जीता था, वो मतलब इसी टीम के खिलाफ जीता था और दोनों टीम्स के बीच दोस्तों एक मतलब पहला जो मुकाबला खेला गया था दोनों टीम्स के बीच ही खेला गया था और एक बार दोस्तों यहाँ पर हरा कर आ रही है दोस्तों कोलंबो स्टार्स यहाँ पर गाला ग्लेडिएटर्स को चार विकेट से इसी सीजन। और पिछले साल की बात करें जिसमें से दो मुकाबला यहाँ पर गाला ग्लेडिएटर्स जीता और यहाँ पर एक मुकाबला सीएस ने जीता है, तो कह सकते हैं कहीं ना कहीं आपको कांटे की टक्कर देखने को मिलेगी, क्योंकि कोलंबो स्टार्स दोस्तों इसी सीजन गाला ग्लेडिएटर्स को एक बार हराकर आ रही है। अब हम लोग बात कर लेते हैं इसी सीजन जब दोनों टीम्स आपस में भिड़ी थी उस मुकाबले के पूरे हेड टू हेड स्टैट्स के ऊपर। तो इसे देखकर आपको अंदाजा लग जाएगा कि कौन से प्लेयर को आपको स्मॉल लीग में लेना चाहिए और कौन से प्लेयर को ग्रैंड लीग में और कौन सा प्लेयर एक दूसरी टीम के खिलाफ अच्छा परफॉर्मेंस करता है। तो मैं आप लोग से ज़्यादा कुछ नहीं चाहता, बस दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर पहली बार आए हैं और सब्सक्राइब कर लिए दोस्तों, ताकि आगे सारे इंटरेस्टिंग अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलते रहे। अब बात कर लेते हैं दोस्तों जीजी की बैटिंग की तरफ से। तो सबसे पहले नाम आते हैं दोस्तों गुंथालिका का, जो कि एक रन बनाए थे सीएस के खिलाफ जब खेले थे। के मेंडिस की बात करें चार रन और मोहम्मद हाफिज की बात करें जो कि पिछला मुकाबला नहीं खेले थे आठ रन बनाए थे। तो टॉप ऑर्डर दोस्तों यहाँ पर गाला ग्लेडिएटर्स की तरफ से बात करें नाकाम रहा था। बी डंग आकर दोस्तों पारी संभाले थे, अड़तीस रन बनाए थे। एस पटेल चौदह रन और राजपक्सा की बात करें दो रन। तो ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों बी डंक और एस पटेल को छोड़ दिया जाए तो बाकी सारे बैट्समैन का खराबी परफॉर्मेंस था जीजी की तरफ से। और वहीं दोस्तों सीएस की तरफ से बात करें तो इनका भी टॉप ऑर्डर कुछ खास किया नहीं था। निशंका की बात करें एक रन, टॉम बेंटन की बात करें दस रन, के परेरा की बात करें आठ रन। तो आपको एक चीज यहां पर देखकर अंदाजा लग गया होगा कि जब अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हैं तो ग्रैंड लीग में आप टॉप ऑर्डर को ड्रॉप कर सकते हैं, क्योंकि जब दोनों टीम आपस में इसी ग्राउंड पर खेली थी तो उसके बारे में बात करेंगे तो दोनों टीम का दोस्तों टॉप ऑर्डर पूरी तरह से फ्लॉप रहा था। धनंजय दी सिल्वा की बात करें लो ऑर्डर के बैट्समैन ने आगा पारी को संभाले थे, चौबीस रन बनाए थे। रदरफोर्ड दस रन, चंडीमल जो कि बॉलर है दोस्तों यहाँ, सॉरी दोस्तों जो विकेट कीपर है छब्बीस रन बनाए थे। और डी की बात करें बाईस रन। और चंडीमल आप लोग के लिए बेस्ट इसलिए रहेंगे क्योंकि दोस्तों इनका रिकॉर्ड गाला ग्लेडिएटर्स के खिलाफ भी अच्छा है और करंट रिकॉर्ड भी दोस्तों अच्छा है और जो कि विकेट कीपर चल रहे हैं। बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो बॉलिंग में दोनों टीम्स का अच्छा परफॉर्मेंस था, लेकिन दोस्तों बैटिंग से गाला ग्लेडिएटर्स का कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं था, इसलिए हार गई थी। थुसारा की बात करें दोस्तों दो विकेट चटकाए थे, थरंगा की बात करें दो विकेट, मोहम्मद हाफिज जो कि अभी खेल नहीं रहे एक विकेट चटकाए थे, एन अहमद एस एक विकेट और एस पटेल को विकेट नहीं मिला था उस मुकाबले में। और वहीं बात करें सीएस की तरफ से कोलंबो स्टार्स की तरफ से तो धनंजय दी सिल्वा दो विकेट, डी चमेरा की बात करें दो विकेट और एकले धनंजय की बात करें दो विकेट। तो तीनों बॉलर्स दोस्तों दो दो विकेट लिए थे। डी की बात करें एक विकेट और प्रसना की बात करें एक विकेट, नवीन उल हक को जो कि विकेट नहीं मिला है। और वहीं दोस्तों उस मुकाबले में फास्ट बॉलर को मिला था यहाँ पर पांच विकेट और स्पिन बॉलर को यहाँ पर नौ विकेट मिला था। तो अभी जो कि मैंने आपको पिछला मुकाबला का भी दिखाया कि स्पिन बॉलर को ग्यारह विकेट मिली थी और जब दोनों टीम आपस में भिड़ती है तब पर भी स्पिन बॉलर को ज़्यादा मदद मिलती है। तो आपको स्पिन बॉलर के ऊपर ज़्यादा फोकस करना है टीम बनाते समय। तो दोस्तों अब आगे के स्टैट्स और प्लेइंग इलेवन डिस्कस करने से पहले बात कर लेते हैं बहुत ही शानदार एप्लीकेशन My11Circle के बारे में। तो इस एप्लीकेशन की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है और यहाँ पर दोस्तों बहुत ही शानदार ऑफर चल रहा है ऑस्ट्रेलिया टी ट्वेंटी लीग का लीडर बोर्ड। अगर आप लोग यहाँ पर फर्स्ट प्राइज लाते हैं तो बहुत ही शानदार विनिंग कर सकते हैं। बिल्कुल यहाँ पर कह सकते हैं कि आपको कॉन्टेस्ट केवल ज्वाइन करना है और आपका रैंक यहाँ पर बढ़ते जाएगा। और वहीं बात कर लेते हैं जो मैंने लिंक दिया डिस्क्रिप्शन में, अगर आप लोग हमारी लिंक से ज्वाइन करते हैं तो यहाँ पर आपको welcome bonus दोस्तों पंद्रह सौ रुपये का देखने को मिलेगा और जैसे ही दोस्तों आप लोग यहाँ पर अपना पहला डिपॉजिट कीजिएगा तो दोस्तों मतलब कह सकते हैं कि ट्वेंटी परसेंट का आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा कैश देखने को मिलेगा आपके अपने पहले डिपॉजिट पर। मतलब एक हज़ार डिपॉजिट कीजिए तो दोस्तों दो सौ रुपये आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा देखने को मिलेंगे। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह कि यहाँ पर आप लोग चैंपियन के साथ खेल सकते हैं और अगर आप लोग चैंपियंस को हराते हैं तो दोस्तों आपको डायरेक्ट पांच गुना ज़्यादा प्राइस देखने को मिलेगा। तो जल्द से जल्द दोस्तों जाइए इंस्टॉल कीजिए और खेलना स्टार्ट कर दिया। मैं खुद इसी ऐप पर खेलता हूँ और आपको भी प्रीफर कर रहा हूँ। और दोस्तों इस गेम में वित्त जोखिम शामिल है, इसकी लत लग सकती है, तो कृपया अपनी जिम्मेदारी और अपने रिस्क पर खेलें। तो दोस्तों ये तो होगी पूरी हेड टू हेड स्टैट्स। अब हम लोग बात कर लेते हैं गाला ग्लेडिएटर्स की क्या रहेगी प्लेइंग इलेवन, जो कि पिछला मुकाबला हार करा रही है। तो दोस्तों पिछला मुकाबला की बात करें तो हाफिज को नहीं खिलाया गया था, लेकिन ज़्यादातर चांस है कि इस मुकाबला में खेल जाएं। और गुंथालिका, के मेंडिस, हाफिज यहाँ पर रहेंगे, फिर बी डैंक, फिर राजपक्सा, एस पटेल और बाकी जो प्लेइंग इलेवन रहेगी दोस्तों इधर से ही रहेगी। मैं इधर ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पर सारे प्लेयर्स के करंट रिकॉर्ड्स के ऊपर। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि मतलब गैला ग्लेडिएटर्स इस मुकाबला पांच मतलब इस सीरीज में पांच मतलब मुकाबले खेले हैं, जिसमें से एक मुकाबला इनका रद्द हो गया था, तो वो मुकाबले के स्टैट्स हम लोग नहीं देखेंगे। तो यहाँ से गुंथालिका की बात करें तो दोस्तों ओपनिंग करते हैं, एक मुकाबले में पैंतालीस रन बनाए थे और बाकी तीनों मुकाबले में देख सकते हैं फ्लॉप ही रहे हैं और पिछला मुकाबले में पाँच रन बनाए हैं। तो इनको आप स्मॉल लीग में ले सकते हैं क्योंकि मतलब अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन इनको मैं रिस्क मतलब नहीं लेना चाहता हूँ, तो इनको मैं अपनी टीम में लेकर रखूँगा। के मेंडिस की बात करें अच्छे फॉर्म में, पिछले मैच में चौवालीस रन बनाए थे, मोहम्मद हाफिज खेल नहीं रहे हैं, लेकिन ज़्यादातर चांस है कि इस मुकाबले में खेल सकते हैं। अभी कोई कंफर्म न्यूज़ नहीं आई जो कि मैं आपको टेलीग्राम पर अपडेट करूंगा। और वहीं बात करें पिछले मैच में समारा विक्रमा को खिलाया गया था दोस्तों मोहम्मद हाफिज की जगह पर, जो कि जीरो रन पर आउट हो गए थे। बी डंक तो अच्छा परफॉर्मेंस चल रहा है, लेकिन आप इनको ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। और स्मॉल लीग के लिए थोड़े रिस्की रहेंगे क्योंकि बैटिंग ऑर्डर थोड़ा नीचे है। राजपक्सा की बात करें आप लोग के स्मॉल लीग के लिए बेस्ट रहेंगे, पूरे सीजन अच्छे फॉर्म में, भले ही पिछले मैच में तीन रन बनाने पाए। एस पटेल की बात करें बहुत ही शानदार बैटिंग से पिछले मैच में स्कोर किए थे छत्तीस रन, आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए बेस्ट रहेंगे एस पटेल। और वहीं बात करें यहाँ से लक्साना, ये आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए। और यहाँ से बात करें मधुसंगा की, तो ये भी आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट रहेंगे। बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो जैसे मैंने आपको बताया कि एस पटेल का बैटिंग से भी शानदार परफॉर्मेंस चल रहा है, बॉलिंग से भी दोस्तों अभी तक छः और छः दो आठ विकेट ले चुके हैं दोस्तों, तो ये आप लोग के लिए बेस्ट रहेंगे, जो कि चार मैच में आठ विकेट ले चुके हैं। और यहाँ पर दोस्तों एक जो मैच है जो कि नो नो रिजल्ट रहा था, रद्द हो गया था, तो उस मैच के यहाँ पर मैंने स्टैट्स ऐड नहीं किया है। और वहीं बात करें दोस्तों यहाँ पर डी लक्ष्मण लास्ट को दो मुकाबले में खेल रहे हैं, दो मुकाबले में तीन विकेट ले चुके हैं। मोहम्मद आमिर आप लोग के लिए बेस्ट रहेंगे क्योंकि अच्छे बॉलर हैं और इनको केवल बहुत ही कम लोग लिए हैं, पिछले मुकाबले में एक ही विकेट लिए हैं, लेकिन आप लोग के लिए ट्रंप प्लेयर साबित हो सकते हैं। थुसारा की बात करें बहुत ही शानदार बॉलर हैं, लगातार विकेट चटकाते आ रहे हैं। एन अहमद की बात करें तो पिछले मैच में विकेट नहीं मिला था, लेकिन लगातार यहाँ पर तीन विकेट लेते आ रहे हैं। और ये कुछ बॉलर है दोस्तों जो कि पिछला मुकाबला नहीं खेले थे, उनके भी आप लोग करंट रिकॉर्ड्स देख सकते हैं जो कि अभी बेंच में बैठे हुए हैं। अब वहीं बात कर लेते हैं कोलंबो स्टार की क्या रहेगी प्लेइंग इलेवन, जो कि दोस्तों लगातार तीन मुकाबले हार करा रही है। तो प्लेइंग इलेवन यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ज़्यादातर चेंजेस नहीं होगा, लेकिन एक या दो चेंजेस आपको जरूर देखने को मिलेंगे, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर टीम हार रही है तो हो सके दोस्तों नए प्लेयर को मौका देगी, नहीं तो दोस्तों जीतने के लिए पूरी कोशिश करेगी। और वहीं बात कर लेते हैं इनके सारे प्लेयर्स के करंट रिकॉर्ड्स के ऊपर, तो ये चार मुकाबला खेले हैं जिसमें से एक मुकाबला इसी टीम को स्टार्टिंग में हराए थे और बाकी जो तीनों मुकाबला हार करा रहे हैं। और वहीं पीने शंका की बात करें तो लास्ट को दो मुकाबले नहीं खेले हैं, और ये आप लोग के लिए अगर खेलते हैं तो ग्रैंड लीग के लिए मस्ट पिक रहेंगे। के परेरा की बात करें तो खराब फॉर्म से गुजर रहे हैं। टॉम बैंटन की बात करें तो एवरेज परफॉर्मेंस है, आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए बेस्ट रहेंगे। प्रियंजन की बात करें तो पहले मुकाबले में पैंतीस रन बनाए थे, लेकिन पिछला मुकाबला में ये भी फ्लॉप रहे हैं। और रदरफोर्ड की बात करें तो ये भी पिछला मुकाबला में फ्लॉप रहे हैं। तो आपको यहाँ पर एक चीज़ दिख रहा होगा कि टॉप के चारों बैट्समैन पिछले मुकाबले में फ्लॉप रहे हैं। तो इसमें इसमें से दोस्तों आप लोग के लिए बेस्ट रहेंगे यहाँ पर टॉम बैंटन, जो कि दोस्तों बैटिंग सेक्शन से हैं। और यहाँ से आप रदरफोर्ड को भी ट्राई कर सकते हैं। ग्रैंड लीग में स्मॉल लीग में थोड़े से रिस्की रहेंगे और प्रियांजनों को भी आप यहाँ से ट्राई कर सकते हैं। ग्रैंड लीग में स्मॉल लीग में थोड़े रिस्की रहेंगे। अब बात करें धनंजय दी सिल्वा और दोस्तों चंडीमल। चंडीमल की देख सकते हैं कि बैटिंग ऑर्डर नीचे है, लेकिन हर मुकाबले में दोस्तों शानदार परफॉर्मेंस करते आ रहे हैं। स्टार्टिंग में छब्बीस रन, फिर छब्बीस रन, फिर अट्ठाईस रन और फिर लास्ट मैच में मतलब पचहत्तर मतलब पैंसठ रन नॉट आउट बनाए हैं। चंडीमल को आपको ग्रैंड लीग में लेकर चलना है। डीवाइस की बात करें दोस्तों बहुत ही खराब फॉर्म में थे, मतलब अच्छी खराब फॉर्म में नहीं दोस्तों, बहुत ही मतलब खेल ही नहीं रहे हैं, तो इनको भी हम लोग इग्नोर करते हैं। चंडीमल आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे और धनंजय दी सिल्वा ऑलराउंडर सेक्शन से। और वहीं दोस्तों बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो डी चमेरा अभी तक दोस्तों छह विकेट ले चुके हैं। और वहीं दोस्तों प्रसना की बात करें, यहाँ पर इन्होंने भी दोस्तों सात विकेट चटका चुके हैं चार मैच में। तो दोस्तों डी चमेरा और यहाँ से एस प्रासना आप लोग के लिए ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए बेस्ट रहेंगे। नमील हक दोस्तों ग्रैंड लीग के लिए। और वहीं दोस्तों बात करें वेंडर से को पिछले मैच में खिलाया गया था जो कि तीन विकेट लिए थे, रवि रामपॉल तीन विकेट। लेकिन दोस्तों इन दोनों बॉलर्स को बहुत ही कम लोग ले रहे हैं क्योंकि दोस्तों स्टार्टिंग से नहीं खेल रहे हैं। लेकिन दोस्तों पिछला मुकाबला शानदार था तो इनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए भी बेस्ट रहेंगे। धनंजय दी सिल्वा पिछले मैच में विकेट नहीं मिला था, प्रियंजना की बात करें नहीं मिला था। और ये कुछ बॉलर्स जो कि बेंच पर बैठे हुए हैं। और वहीं बात कर लेते हैं दोस्तों अब की प्लेयर्स के ऊपर। तो गाला ग्लैडिएटर्स की तरफ से के मेंडिस, एस पटेल और राजपक्सा और यहाँ से थुसारा और एन अहमद आप लोग के लिए की प्लेयर रहेंगे। कोलंबो कोलंबो स्टार की तरफ से बात करें टॉम बेंटन, चंडीमल यहाँ से एस प्रसना और धनंजय दी सिल्वा और डी चमेरा आप लोग के लिए की प्लेयर रहेंगे। तो ये होगी दोस्तों हमारी पूरी डिटेल एनालिसिस। बात कर लेते हैं टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर अब हम लोग बात करेंगे टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो सबसे पहले हम लोग स्मॉल लीग की टीम देखेंगे, उसके बाद ग्रैंड लीग के लिए यहाँ पर मैं आपको बेस्ट पिक बताऊंगा। तो बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन से। तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। और चंडीमल की बात करें तो दोस्तों बैटिंग ऑर्डर चौथे नंबर नहीं तो पांचवें नंबर पर है। और बी डंग की बात करें तो बैटिंग ऑर्डर चौथे नंबर पर है। के परेरा की बात करें बैटिंग करने पहले आ रहे हैं, लेकिन दोस्तों अभी अच्छे फॉर्म में नहीं है। तो यहाँ से मैं चंडीमल के साथ जाऊँगा क्योंकि दोस्तों अट्ठाईस रन दो बार बना चुके हैं और एक मुकाबले में छब्बीस रन, पिछले मुकाबले में दोस्तों साठ रन से भी ज़्यादा बनाए थे और नॉट आउट रहे थे। तो यहाँ से मैं इन्हीं के साथ जाऊँगा। बैटिंग सेक्शन से बात करें तो के मेंडिस को मैंने लिया दोस्तों, टॉम बेंटन को, राजपक्सा को और यहाँ से गुंथालिका के साथ जा रहा हूँ। तो चार बैट्समैन के मैं साथ जा रहा हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर गुंथालिका को ड्रॉप कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों ये ओपनिंग बैट्समैन है, अभी अच्छे फॉर्म में नहीं है। लेकिन दोस्तों इसके पहले मैच में दोस्तों शानदार फॉर्म में दिखे थे, तो यहाँ पर मैं इनके ऊपर रिस्क नहीं लेना चाहता हूँ। आप चाहें तो इनकी जगह पर बी डंग को भी ले सकते हैं, दोनों एक ही टीम की तरफ से हैं। तो फिलहाल तो यहाँ से मैं गुंथालिका के साथ जा रहा हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें तो मैंने एस पटेल को लिया है दोस्तों, एस परासना को मैं ले रहा हूँ, धनंजय दी सिल्वा को ले रहा हूँ। बॉलिंग सेक्शन से बात करें मैंने डी चमेरा को लिया, थुसारा को ले रहा हूँ और दोस्तों यहाँ पर मैं एन अहमद को नहीं ले रहा हूँ, यहाँ से मैं मोहम्मद आमिर को ले रहा हूँ क्योंकि दोस्तों मोहम्मद आमिर पिछले मैच में एक ही विकेट लिए थे लेकिन अच्छे बॉलर हैं। और अगर आप यहाँ पर एक और बड़ा मतलब चेंज करना चाहते हैं तो या तो दोस्तों आप यहाँ से रवि रामपॉल को ले सकते हैं, नहीं तो, तो यहाँ से जे वेंडर से ले सकते हैं जो कि लास्ट मैच में से तीन तीन विकेट लिए थे लेकिन फिर भी इनको बहुत ही कम लोग ले रहे हैं। तो बॉलिंग सेक्शन में थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा दोस्तों। आप चाहें तो यहाँ से मतलब यहाँ से चंडीमल को मतलब गुंथालिका को ड्रॉप करके एक और बॉलर भी ले सकते हैं।
लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं इनके साथ जा रहा हूँ, मैं आपको टॉस के बाद बताऊंगा आपको क्या करना है। फिलहाल तो दोस्तों ये रहेगी मेरी स्मॉल लीग टीम कॉम्बिनेशन। अब बात कर लेते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के ऊपर। तो कैप्टन यहाँ से मैं एस पटेल को बनाऊंगा दोस्तों, वाइस कैप्टन की बात करें एस प्रसन्ना की, जो कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों अच्छे कर लेते हैं। और खास करके दोस्तों एस पटेल जो कि बहुत ही शानदार आठ विकेट ले चुके हैं चार ही मैच में। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इस टीम के प्रीव्यू के ऊपर। तो दोस्तों ये रहेगी मेरी स्मॉल लीग की टीम की प्रीव्यू। यहाँ से मैंने एस पटेल को कैप्टन बनाया है। वाइस कैप्टन की बात करें एस प्रसन्ना को, और विकेट कीपर में मैंने यहाँ से लिया दोस्तों चंडीमल को। तीन ऑलराउंडर ले रहा हूँ, तीन बैट्समैन और तीन बॉलर। तो आप लोग यहाँ से गुंथालिका को ड्रॉप करके दोस्तों यहाँ पर ले सकते हैं एन अहमद को, नहीं तो दोस्तों रवि रामपॉल को ले सकते हैं जो कि तीन विकेट लिए थे पिछले मैच में। अब बात कर लेते हैं दोस्तों My11Circle की टीम के बारे में। तो दोस्तों अब हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं My11Circle की टीम के बारे में। बहुत ही सुंदर एप्लीकेशन है और लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है और कमेंट बॉक्स में जल्द से जल्द जाकर डाउनलोड कर लीजिए। और यहाँ पर बहुत ही सुंदर ऑफर ये है कि आप यहाँ पर चैंपियन के साथ खेल सकते हैं और अगर आप उनको हराते हैं डायरेक्ट आपको पाँच गुना ज़्यादा प्राइस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर मैं विकेट कीपर में बी डंग को भी ले ले रहा हूँ दोस्तों, के परेरा को, क्योंकि यहाँ पर आप मिनिमम एक बैट्समैन के साथ भी टीम बना सकते हैं अगर आप चाहें तो। यहाँ तो फिलहाल मैं दो विकेट कीपर के साथ जा रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन से बात करें तो मैंने राजपक्सा को लिया, गुंथालिका और टॉम बैंटन, तीन यहाँ पर मैं बैट्समैन को लिया हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें दोस्तों यहाँ पर मैंने एस पटेल को लिया, धनंजय दी सिल्वा को ले रहा हूँ और यहाँ पर मैं एस प्रसन्ना को मैं ले रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको एस प्रसन्ना बैटिंग सेक्शन में तो नहीं है दोस्तों, यहाँ पर आपको ऑलराउंडर सेक्शन में देखने को मिलेंगे। और बॉलिंग सेक्शन से बात करें दोस्तों यहाँ पर मैं एन अहमद को लिया हूँ दोस्तों, डी चमेरा और यहाँ से वेंडर से को ले रहा हूँ जो कि लास्ट मैच में लिए थे दोस्तों तीन विकेट। तो ये रहेगी दोस्तों मेरी यहाँ पर My11Circle की टीम कॉम्बिनेशन। अब दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं इस टीम के प्रीव्यू के ऊपर। तो यहाँ पर मैं दोस्तों एस पटेल को कैप्टन बना रहा हूँ, वाइस कैप्टन धनंजय दी सिल्वा, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बात पहले क्लियर कर देता हूँ कि दोस्तों यहाँ पर आपको प्लेइंग इलेवन में जरूर बदलाव देखने को मिलेंगे सीएस की तरफ से, जो कि लगातार अभी तक तीन मुकाबला हार करा रही है। तो यहीं पर अभी कंफर्म न्यूज़ नहीं आया कि कौन सा प्लेयर खेलेगा कौन सा प्लेयर नहीं खेलेगा, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ टेलीग्राम पर आपका जुड़ना बहुत जरूरी है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जल्द से जल्द जाकर ऐड हो जाए, क्योंकि वहीं पर आपको बिल्कुल फ्री में Big Bash League के भी मैचेस के टीम्स की मिलती रहेगी दोस्तों, और लंका प्रीमियर लीग का जो दोनों मुकाबला होता है वहाँ का सारी टीम मिलती रहेगी। तो लिंक मैंने दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, जल्द से जल्द जाकर ज्वाइन कर लीजिए। बात करते हैं इस टीम के प्रीव्यू के ऊपर। तो दोस्तों ये रहेगी मेरी My11Circle की टीम की प्रीव्यू। के परेरा बी डंग को मैंने लिया विकेट कीपर सेक्शन से, गुंथालिका राजपक्सा और यहाँ से टॉम बैंटन को मैंने लिया बैटिंग से, तीन यहाँ से मैंने ऑलराउंडर, तीन मैंने बॉलर लिया है। एस पटेल मेरे कैप्टन रहेंगे, वाइस कैप्टन धनंजय दी सिल्वा। ये रहेगी दोस्तों मेरी small league team combination My11Circle की। तो इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और ग्रैंड लीग की बात करें तो ग्रैंड लीग में यहाँ पर आप मतलब बना सकते हैं दोस्तों कैप्टन यहाँ से गुंथालिका को, और यहाँ पर दूसरे कैप्टन रहेंगे दोस्तों आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए यहाँ से के परेरा को भी बना सकते हैं। और बाकी मैं बोलूँगा कि दोस्तों बॉलर को कैप्टन या वाइस कैप्टन बनाइए ग्रैंड लीग के लिए। तो इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आगे के सारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलती रहेगा। धन्यवाद दोस्तों।